मसल दिया, जैसे चूंटियों को मसलते हैं, ऐसे लग रहा था एक प्रोफेशनल टीम खेल रही है और दूसरी तरफ को फीडर लेने वाले बच्चे हैं, वो गली मोहल्ले के बच्चे हैं, कुछ स्कूल के बच्चे जो हैं उन्हें आगे डाल दिया हिंदुस्तान की खौफनाक टीम के खिलाफ।
इतनी भूख, इतनी तड़प और वो स्किल लेवल भी आसमान को छू रहा है। मजा आता है इनको देखने का। इनके अंदर जो आग है वो इंटरनेशनल स्टेज पे जब बताते हैं पता चलता है इनके अंदर एक आग है, ये इंडिया के लिए कुछ लड़ना चाहते हैं क्रिकेट के मैदान पे, एक तड़प नजर आती है इनमें।
इंडिया की जो बैटिंग है उसके अंदर क्या जादू है, कितना 20 ओवर्स के अंदर 200-200 स्कोर मारे। अगर आज हम सूर्या कुमार यादव की बात करें, शुभमन गिल की बात करें, जायसवाल की बात करें,
233 का स्ट्राइक रेट। कुछ लोग ये कह रहे थे कि सूर्या जो है वो कैप्टन बन गया, प्रेशर लेगा, अब उस तरह से टी ट्वेंटी में शायद खेल ना पाए, लेकिन सूर्या कुमार यादव ने सबको बता दिया भाई जो कॉन्फिडेंस है ना वो मेरे अंदर कूट कूट के भरा हुआ है, मुझे कैप्टन बना दो या जो भी बना दो।
अगर सूर्या कुमार यादव को हम अपने कैप्टन babarazam के साथ कंपेयर करें तो हमारा babarazam 10 ओवर जाया कर देगा, लेकिन आउट नहीं होगा कि मेरा 50 बन जाए, मेरा 100 बन जाए।
क्या कप्तानी वाली पारी खेली है यार, 26 बॉलें, 58 रन, 8 चौके, 2 छक्के।
ये मैच हो रहा है, ये बच्चों की तरह मार रहे हैं आप, बड़ी ज्यादती है।
टॉप क्लास, मेरा ख्याल है हाईएस्ट रन बने हैं 6 ओवर में अगेंस्ट shrilanka। 4 ओवर में 50 रन थे इंडिया के और 6 ओवर में 74।
इन यंगस्टर्स के अंदर जो भूख है वो कमाल है और उस भूख की वजह से जो आगे बढ़ने की, आसमान छूने की, दुनिया को कुछ कर दिखाने की और दुनिया में सबसे पहले नंबर पे अपने आप को जो साबित करने की भूख है, वही भूख इनको आगे लेकर के चल रही है।
मेरे हिसाब से बिल्कुल गलत फैसला करा बॉलिंग करने का। जिस इन्हें ये सोचना चाहिए कि इस पिच पे लगातार 2 मैच है, आज भी और कल भी, तो ये कितना पाटला पिच होगा। मेरा ख्याल है बैड डिसीजन था, लेकिन जो स्टैंड दिया आज जायसवाल और गिल ने 74 रन का, लास्ट बॉल पे गिल आउट हुआ, टॉप क्लास, मेरा ख्याल है हाईएस्ट रन बने हैं 6 ओवर में अगेंस्ट shrilanka। 4 ओवर में 50 रन थे इंडिया के और 6 ओवर में 74। उसके बाद 10 ओवर में बनाए 111, क्योंकि 2 बॉल पे 2 आउट हो गए। अ, हसरंगा ने पहली बॉल पे स्टंप करा दिया था जायसवाल को। उसके बाद जो पार्टनरशिप हुई स्काई और ऋषभ पंत की, ऋषभ पंत आज बहुत आराम से खेला, 20 बॉलों में 20 रन थे उसके, लेकिन स्काई ने कैप्टन नॉक खेली, वो तो नंबर 1 ही बैटर है दुनिया का। अ, अभी जिम्बाब्वे के अगेंस्ट नहीं खेला था तो नंबर 2 हो गया था, लेकिन मेरे ख्याल है आज नंबर 1 हो जाएगा।
जिस वे में गिल ने चौंतीस करे सोलह बॉल में और जसवाल ने चालीस करे इक्कीस बॉलों पे, तो उन्होंने साफ आज की बैटिंग में ये बता दिया देखने वालों को कि के के आर का जो एक सिस्टम था ना आईपीएल में, आ, अपना सुनील नारायण और सॉल्ट नमक भाई, वही इम्प्लीमेंट करा आज इंडियन बैटर्स ने टॉप ऑर्डर में। पिच भी अच्छा था लेकिन लेफ्ट राइट कॉम्बिनेशन रखा। नंबर तीन पे ऋषभ पंत आया, चार पे स्काई आया। आपने देखा कि स्काई ने 22 बॉलों में 50 करे थे आज और अट्ठावन करे 25 बॉलों में, जिसमें आठ चौके और दो छक्के। ऋषभ पंत 49 33 बॉलों में, इसका मतलब 13 बॉलों में उसने उनतीस रन बनाए, 20 बॉलों में 20 रन थे, छः चौके एक छक्का। 213 रन पे सात आउट हुए थे। रियान पराग जल्दी आउट हुआ, रिंकू दादा पांड्या जल्दी आउट हुए, लास्ट बॉल पर छक्का लगाया अक्षर पटेल ने।
क्या कमाल की जो बॉलिंग किया यार अक्षर पटेल ने। आप देखें कि निशांका क्या कमाल की वो बैटिंग कर रहा था सेवेंटी नाइन के ऊपर, और अक्षर पटेल ने आते साथ जो उसको बोल्ड कर दिया। और उसके बाद अगर देखा जाए परेरा को भी जो उसी ओवर में अक्षर पटेल ने जो आउट कर दिया। और ये दोनों ऐसे बल्लेबाज थे, जब तक ये खेल रहे थे ना, ये लग रहा था कि ये मैच जो है वो श्रीलंका इंडिया से दूर लेके चला गया है। लेकिन जब ये आउट हुए उसके बाद जो है वो मेंडिस की बात करें, इसको रियान पराग ने बोल्ड कर दिया और शनाका को जो है वो सिराज ने रन आउट कर दिया। उसके बाद कुछ उनके पास बचा नहीं है, ठीक है। लेकिन जैसे श्रीलंका ने स्टार्ट किया था ना, ऐसा लग रहा था भाई साहब ये रन्स बड़े आराम के साथ श्रीलंका चेस कर लेगा अगर इंडिया विकेट नहीं लेता, क्योंकि आप देखें कि कमाल की जो बैटिंग कर रहे थे, 140 पे उनका दूसरा विकेट गिरा और आठ ओवर्स में चौरासी रन थे उनके। लेकिन उसके बाद जब वापसी जो हुई है ना, वो मुझे ऐसा लगता है कि जहां अक्षर पटेल ने दो विकेटें ली है ना, वहां पर जो वापसी हुई है। इससे पहले भी हमने देखा कि जो है वो अर्शदीप सिंह ने कुशाल मेंडिस को आउट किया, लेकिन वो भी जो है सत्ताईस बॉलों में पैंतालीस रन बनाने के बाद आउट हुआ था। लेकिन मुझे ऐसा लगता है जहां पर अक्षर पटेल ने आके वो दो विकेटें ली हैं, फिर शनाका को सिराज ने रन आउट किया, वहां से ये मैच जो है इंडिया के पास आ गया। बहुत कमाल की बॉलिंग तो की है, पहले हार्दिक पांड्या की बड़ी धुलाई हुई है। आप देखें कि पांड्या चार ओवर्स में इकतालीस रन, बहुत धुलाई। अक्षर पटेल ने विकेटें ली है, मैच वापसी करवाई है, लेकिन उससे पहले उनकी अच्छी खासी धुलाई हुई हुई थी। और बाकी भी अगर देखा जाए तो अर्शदीप सिंह को भी स्टार्ट में थोड़े रन्स पड़े, लेकिन बाद में आके अर्शदीप सिंह ने थोड़ा सा जो है वो कम बैक करवाया इंडिया को। लेकिन जब अर्शदीप सिंह ने विकेट लिया ना, तो फिर जो है वो मामला जो है वो इंडिया के हाथ में आ गया। सूर्या कुमार यादव ने जो है वो हसरंगा का जो कैच पकड़ा, लेकिन स्टार्ट में बड़ी अच्छी उन्होंने बैटिंग की थी। इंडिया की बैटिंग की बात करें तो इंडिया पहले बैटिंग कर रहा था, 213 रन्स बनाना कोई कम बात नहीं होती है। मैंने आपको यही बोला था जब पहली इनिंग्स में मैं आया था इंडिया की इनिंग्स के बाद कि इंडिया ने 213 रन्स बनाए, तकरीबन 30 रन्स इंडिया ने कम बनाए, लेकिन जितने भी इंडिया ने बनाए ना, ये भी श्रीलंका की टीम चेस नहीं कर पाएगी। और वही काम हुआ, श्रीलंका बहुत अच्छी बैटिंग करने के बावजूद ये रन्स जो है वो चेस नहीं कर पाया। और आप देखें कि इंडिया की जानब से जायसवाल और शुभमन गिल ने बड़ा कमाल का स्टार्ट दिया। शुभमन गिल की बात करें, 16 बॉलें 34 रन, 6 चौके 1 छक्का, 212 का स्ट्राइक रेट। और जायसवाल 21 बॉलें 40 रन, 5 चौके 2 छक्के, 190 का स्ट्राइक रेट। और दोनों ने पावर प्ले में 74 रन लगा दिए थे, यानी कि कमाल की बैटिंग जो है पावर प्ले में इन दोनों की जानिब से देखने को मिली है, और जिसके चलते इंडिया की टीम एक बड़ा रन बनाने में कामयाब हुई। आप देखें कि इंडिया का जो मिडिल ऑर्डर है, खास करके ऋषभ पंत के बाद या ऋषभ पंत, उन्होंने थोड़ी स्लो बैटिंग की है। अगर जायसवाल और शुभमन गिल ने इतनी तेज बैटिंग ना की होती तो बाद में इसी तरह की स्लो बैटिंग होती तो शायद इंडिया की टीम 200 भी ना बना सकती, लेकिन स्टार्ट में इन्होंने बहुत अच्छी बैटिंग की हुई थी। फिर सूर्या कुमार यादव क्या कप्तानी वाली पारी खेली है यार, 26 बॉलें 58 रन, 8 चौके 2 छक्के।
सबसे बड़ी क्वालिटी होती है, उन्होंने पिच को इस्तेमाल किया है, उन्होंने बिल्कुल चांस नहीं लिया कि मैं कोई हवा में जाके कोई यॉर्कर मार के मिडिल स्टंप उड़ा दूं, टांग से स्विंग कर दूं या मैं ऑफ स्टंप से बाहर कोई लंबा अंदर लेके आऊं। उन्होंने सिक्स टू सेवन यार्ड्स अभी वो दिखा रहे थे कैमरामैन कि six to seven to four yards के दरमियान में उन्होंने इस एरिया में बॉलिंग की है और चैलेंज की है उनके श्रीलंकन बैट्समैनों की टेक्निक को, जो बहुत बुरी तरह एक्सपोज हुए हैं इस पर।
Yes. हम्म। हम्म।
और ये सब प्रेशर के गेम होता है। तो I think मैंने पहले भी शो के दरमियान में कहा था कि इस मौके के ऊपर मैनेजमेंट का बहुत बड़ा तगड़ा रोल हो जाता है। वो क्या करते हैं, वो उनको बताते हैं कि देखो यहाँ तक जो चीज़ हमें लेके आई है वो सिंपल चीज़ें हैं।
Yes.
बैट्समैन को कहते हैं बॉल एट अ टाइम आपने खेलना है, बॉलर को नहीं खेलना। आप इंडिया खिलाफ नहीं खेल रहे, आप अपनी स्ट्रेंथ को याद रखें, आप अपने प्रोसेस को याद रखें।
हम्म। बिल्कुल।
तो ये चीज़ें बार बार फाइनल से पहले याद करानी पड़ती हैं, इंडिविजुअल से बात करनी पड़ती है ताकि एक्साइटमेंट में वो प्रोसेस से ना निकल जाए, अंडर प्रेशर वो प्रोसेस से ना निकल जाए।
हम्म। बिल्कुल।
एक दफ़ा तो होता है ना कि आपका प्रोसेस मतलब एक अंडर प्रेशर होता है, एक प्रोसेस होता है कि आप अपने वो खुशी के मारे में जीतने के चक्कर में वो प्रोसेस से निकल जाते हैं।
हाँ। हाँ। हाँ।
So coming back to that question, you know I think credit team India, तो you know.
company.